एक mixer grinder खड़िते वक्त किस चीज़ पर focus करना चाहिए उसकी rpm यानी blade की speed या फिर motor power एक mixer grinder को properly किस तरके से use किया जाता है जिसे वो लंबे time तक बिना किसी problem के चलते रहे इन जैसे और कई सवालों के जवाब और साथ ही साथ top 5 best mixer grinders के बारे में आज के वीडियो में हम बात करें जो 3,000 रूपीज से लेकर 7,000 रूपीज के बीजी में अविलेबल है अलो गाइस वेलकम बैक टू परकोफिर खड़ीदो आज हम बात करने वाले है top 5 best mixer grinders के बारे में जो reasonable price में best features और quality के साथ अविलेबल है और साथी साथ लंबे time तक चलने भी वाले हैं सो चलिए बिना और time waste करे वीडियो को start कर लेते हैं एक सही mixer grinder आप खड़ीद रहे हो या नहीं उसके लिए कुछ points का जानना बहुत ज़रूरी होता है एक mixer grinder का performance बढ़िया हो यानि mixing और grinding की quality अच्छी हो उसके लिए important है कि उसका rpm यानि speed ज्यादा हो जितना ज़ाद rpm होगा उतनी ही better quality grinding और mixing आपको देखने को मिलेगा और किसी भी mixer grinder को use करने से पहले दो warning जरूर दिया जाता है पहला अगर आप हल्दी अद्रक और hard मसाले जैसे items grind करना चाहते हो तो at least 750 watt motor power होना चाहिए लेकिन मेरा recommendation नहीं है कि ऐसे cases में आप 750 watt से ज्यादा motor power वाला mixer लीजिए और बाकी के जितने mixer को use करते वक्त उसका देर तक continuous use मत कीजिए तीन से चार मिनिट continuously चलाने के बात एक से देर मिनिट का break दीजिए और फिर use कीजिए इससे overheating की problem नहीं होगी और आपको mixer grinder लंबे time तक safely काम करता रहेगा make sure कि mixer के jars steel या फिर food grade plastic का बना हो guys यही थे कुछ important points जो आपको ध्यान मे रखना है बस इनी points को ध्यान में रखते हुए एक mixer grinder खरीदना है और properly जिस तरीके से मैंने बताया है उस तरीके से use करना है आपका mixer grinder अगले 10 साल तक बिना किसी problem के चलता रहेगा और इनी points को ध्यान में रखते हुए मैंने 5 mixer grinders आपके लिए select किया है चलिए एक एक करके उन जार सिसके साथ मिलता है एक 1.5 लीटर का liquidizing jar एक 1.3 लीटर का grinding jar और 1.3 लीटर का चटनी jar इसकी body ABS plastic की बनी है guys honestly बना हूँ तो यह बहुत बेहतरीं mixer grinder तो नहीं है लेकिन कम price में अगर आप एक काम चलाने वाला mixer grinder चाहते हो तो आप इसे लेने के बारे में सोच सकते हो फिल आप वहां से इसे जरूर चेक कीजिए नमबर फोर पे हमारे list में है फिलिप्स का HL7756 mixer grinder इसकी भी motor capacity है 750 watts और इसका rpm है 21,000 इसके साथ 3 stainless steel के मने jars मिलते हैं एक 1.5 लीटर का weight jar एक 1.3 लीटर का multipurpose jar और 1.3 लीटर का चटनी jar इसका price भी बजाज के mixer जैसा ही है बजाज के mixer क मुकाबले this is a better choice कि speed अच्छी है so grinding की quality आपको बढ़िया मिलेगी build quality is also good बड हाँ इसका noise थोड़ा ज्यादा है overall के सकते हैं के सारे 3000 के budget में यह satisfying product है 2 साल की overall warranty के साथ यह आपको मिलता है अमारे list में number 3 पे है boss का pro mixture grinder इसके motor का बासरी है thousand watts which is really powerful 24,000 का rpm है so blending और grinding की बड़िया quality आपको मिलने वाली है stainless steel के मेरे 3 jars इसके साथ आपको मिलेगा एक 1.5 लिटर का एक 1 लिटर का और 1.4 लिटर का एक 1.5 लिटर का plastic blender jar भी आपको इसके साथ मिल जाएगा इसके jars के lid में lid locks provided है यहानि mixer जब operate करेगा तब jar के lid को हाथ से पकरने की कोई ज़रूद नहीं है और एक strong suction feed भी provided है for more stability overload protection का feature भी इसमें available है इसकी motor capacity 1000 watt है तो थोड़ा noise आपको इसमें देखने को मिलेगा grinding और blending की quality आपको बढ़िया मिलेगी because of powerful motor and higher speed lid locks and suction feed आपको complete hand free use का advantage देता है build quality strong है advanced features भी इसमें देखने को मिलता है और looks भी काफी बढ़िया है लेकिन उसके बावजूद भी मैंने इसे number 3 पे इसलिए रखा है क्योंकि इसका price थोड़ा ज्यादा है 7500 रूपी के round यह आपको मिल जाएगा which is a little costly compared to other mixer grinders on this list 2 years of product warranties के साथ आपको मिलता है it is no doubt a powerful mixer grinder with advanced features link मैंने description में देख दिया है don't forget to check it out मारल इसमें number 2 पे है सुजादा dynamics mixer grinder इसकी motor का पासरी है 900 watts जो काफी बेतरीन है healthy अदरक और hard मसाले वगरा सब कुछ आप इसमें आसानी से grind कर सकते हो 22,000 का rpm है which is really good stainless steel के बने 3000 जार से 7 आपको मिलता है एक 1.5 liter का batter making jar एक 1 liter का grinding jar और एक 0.4 liter का चड़नी jar इसी body ABS plastic की बनी है powerful motor देखनों को मिलता है वो इतहाई rpm so यह mixer grinder grinding और blending बड़िया तरीके से करेगा और कम time में करेगा इसके build quality काफी अच्छी है इसके jars का जो base है वो metal का बना है जो इससे काफी steady बनाता है सुजाता is always known for making good quality mixer grinders और सुजाता का यह model भी आपको मायूस नहीं करेगा आप definitely इसे बिना किसी doubt के purchase कर सकते हो फिलाल यह आपको 5000 रूपीस के round मिल जाएगा with 1 year of warranty नीचे description में इसका link मैंने दे दिया है don't forget to check it out और आज के हमारे list में जो number one पे best mixer grinder है वो है platina gold mixer grinder हो सकता है आप मेंसे कहीं यह नाम पहली बार सुन रहे हो level है काफी देर तक यूज करने के बाद भी इसमें over hitting के problem नहीं आती इसके mortar के ऊपर दो साल की warranty मिलेगी और mixer के बाकी पार्स के ऊपर छे महीनी के warranty है जो थोरा कम है लेकिन grinding और blending की quality आपको लाजवाब मिलने वाली है काफी कम time में ही यह grind कर देता है body material की quality भी काफी अच्छी है और इसका design भी काफी बहतरीन है after sell service भी आपको बढ़िया मिलेगी आप जानके हैरान हो जाएंगे कि यह mixer grinder 4,599 रुपे में ही आपको मिल जाएगा this is a 100% value for money product नीचे description में मैंने link दे दिया है आप वहाँ से इसे जरूर चेक कीजिए so guys this was the top 5 best mixer grinders I hope इन में से आपको अपना पसंदीदा mixer grinder जरूर मिलेगा so आज के लिए बस इतना ही मिलते है अगले वीडियो में till then take care